दोस्तों, यह फल विटामिन सी और डाइटरी फाइबर से भरपूर है। प्लेटलेट्स कम होने पर इस फल का सेवन किया जाता है। कीवी पौष्टिक आहार से भरपूर फल है क्योंकि इसमें protein, fat, carbohydrate, minerals, vitamin और डाइटरी फाइबर पाए जाते हैं, जो सेहतमंद जिंदगी जीने के लिए लाभदायक हैं। कीवी में एंटीऑक्सीडेंट और एंटी इन्फ्लामेटरी खूबियां हैं, जो सांस की बीमारी का प्राकृतिक इलाज करने के लिए भी जानी जाती है। कीवी जितनी स्वादिष्ट होती है, उतने ही लाभदायक कीवी के फायदे भी हैं। अगर आप डाइट में कीवी शामिल करना चाहते हैं तो कीवी के फायदे जानने ज़रूरी हो जाते हैं। तो चलिए दोस्तों, एक एक करके इसके सभी बेनिफिट्स को जान लेते हैं। नंबर 1, 100 ग्राम कीवी खाने से 12.7 मिलीग्राम विटामिन सी मिलता है। एक दिन में 90 mg vitamin का सेवन करना चाहिए। इससे यह साफ कहा जा सकता है कि कीवी खाने के फायदे से पूरी दिन की विटामिन की ज़रूरत पूरी हो जाती है। शरीर में विटामिन की मात्रा सही बने रहने से फ्री रेडिकल का खतरा कम हो जाता है और कई बीमारी के कारण होते हैं। नंबर 2, डाइटरी फाइबर का सेवन करने से मेटाबॉलिज्म बढ़ता है, जिससे कैलोरी बर्न होती है और डाइजेशन को धीरे कर देता है। फाइबर से भरपूर होने के कारण यह आपके पेट को लंबे समय के लिए भरकर रखता है, जिससे आप बार बार खाना नहीं खाते हैं। फाइबर को पचाने में ज़्यादा एनर्जी लगती है, जिससे मेटाबॉलिज्म बढ़ जाता है और साथ ही कैलोरी भी बर्न हो जाती है। कीवी का सेवन सही मात्रा में ही करें, क्योंकि अधिक मात्रा में इसका सेवन करने से वज़न बढ़ भी सकता है। नंबर 3, डाइजेशन स्वस्थ करने के लिए डाइट में फाइबर शामिल करना चाहिए और कीवी फाइबर से भरपूर होती है। आपको बता दें कि फाइबर जल्दी डाइजेस्ट नहीं होता है, जिस कारण फाइबर को पचाने के लिए ज़्यादा एनर्जी लगती है। ऐसे होने से शरीर में मेटाबॉलिज्म रेट बढ़ता और साथ ही कैलोरी भी बर्न होती है। कीवी में एक्टिनिडाइन नाम का एंजाइम पाया जाता है, जो प्रोटीन को घोलने के गुण के लिए जाना जाता है, इसलिए प्रोटीन आसानी से पच जाता है। नंबर 4, कीवी में जो सबसे ज़रूरी आहार पोटेशियम है। पोटेशियम एक मिनरल है जो ब्लड प्रेशर कंट्रोल करने में मदद करता है। अगर शरीर में सोडियम की मात्रा ज़्यादा हो जाती है तो ब्लड वेसल्स में इसकी परत जमने लग जाती है, जिससे ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है। ये तो सभी को पता है कि हर खाने की चीज़ में कुछ मात्रा में सोडियम पाया जाता है। इसका नुकसान ना हो इसलिए अपनी डाइट कीवी शामिल करना चाहिए। शरीर में पोटेशियम की मात्रा सही बनी रहने से सोडियम से नुकसान नहीं होता है। नंबर 5, 100 ग्राम कीवी खाने से पूरे दिन की विटामिन सी की ज़रूरत पूरी हो जाती है। यह एंटीऑक्सीडेंट फ्री रेडिकल से बचाव करने के साथ साथ इम्यून सिस्टम भी मजबूत बनाने में मदद करता है। विटामिन सी खांसी जुकाम से लड़ने में भी मदद करता है। नंबर 6, ब्लड क्लॉट या फिर खून जमने का खतरा दिन में 2 से 3 कीवी खाकर कम किया जा सकता है। कीवी खाने से फैट की मात्रा कम होने में मदद मिल सकती है, जो रुकावट का कारण बन सकता है।
नंबर 7, कीवी में भारी मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट और विटामिन सी पाया जाता है, जो सूजन कम करने में मदद करता है। विटामिन सी का सेवन करने से रेस्पिरेटरी सिस्टम में एलर्जी के कारण सूजन नहीं होती है। जिन्हें अस्थमा है वो लोग डाइट में कीवी शामिल कर सकते हैं, लेकिन इसके बावजूद डॉक्टर से सलाह ज़रूर लें। नंबर 8, इसमें विटामिन बी फोलेट पाया जाता है। यह विटामिन रेड ब्लड सेल और वाइट ब्लड सेल प्रोड्यूस करने का काम करता है। फोलेट का सेवन वृद्ध, गर्भावस्था और किशोरावस्था में सही मात्रा में करना चाहिए। इसके साथ ही सही मात्रा में फोलेट का सेवन करने से हाई ब्लड प्रेशर और ऑक्सीजन की कमी से होने वाली बीमारी जैसे कि एनीमिया होने के आसार कम करने में मदद करता है। और लास्ट है नंबर 9, कीवी खाने से ब्लड ग्लूकोज लेवल सामान्य बना रहता है। इसके साथ ही फाइबर से भरपूर होने के कारण कीवी के फायदे बढ़ जाते हैं। फाइबर का सेवन करने से पाचन शक्ति धीरे काम करती है, जिससे शुगर मॉलिक्यूल का एब्जॉर्प्शन कम हो जाता है और अग्न्याशय को इंसुलिन प्रोड्यूस करने का समय मिल जाता है। तो दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि इस वीडियो से आपको अच्छी जानकारी मिली होगी। तो फ्रेंड्स, वीडियो देखने के लिए और अपना कीमती समय देने के लिए धन्यवाद। और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को अन्य लोगों के साथ भी ज़रूर शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.